Hello friend, welcome to helping life tips. आज की वीडियो में हम जानेंगे कि कंसीव करने के लिए bacchedani ka muh कब खुलता है और ओव्यूलेशन पीरियड क्या होता है। प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए महिलाओं का यह जानना जरूरी है कि उसके bacchedani ka muh कब खुला होता है और रिलेशन बनाने के लिए कौन सा समय वेस्ट होता है। प्रेगनेंसी भगवान का दिया हुआ एक वरदान है और इस वरदान को पाने के लिए हमें कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कुछ महिलाओं को तो सब कुछ ठीक होने के बाद भी, कई सालों ट्राई करने के बाद भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है, जिसका एक कारण आपके bacchedani ka muh उस समय ना खुल पाना भी हो सकता है। अगर आप चाहती हैं कि आप 100% प्रेग्नेंट हो तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि जिस समय आप रिलेशन बना रही हैं उस समय आपकी bacchedani ka muh खुला हो। और यह जानने के लिए एक बहुत ही आसान तरीका है जो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, जिससे आप नेक्स्ट मंथ ही 100% प्रेगनेंसी कंसीव कर लेंगी। तो यह जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखें। तो आइए जानते हैं कि bacchedani ka muh कब खुलता है और कितने दिनों तक खुला रहता है। आमतौर पर हर महिला की पीरियड साइकिल अलग-अलग होती है। नॉर्मली 21 से 35 दिनों की पीरियड साइकिल नॉर्मल साइकिल मानी जाती है और जब पीरियड साइकिल अलग होगी तो bacchedani ka muh खुलने का समय भी अलग ही होगा। नॉर्मली जब पीरियड आता है तो bacchedani ka muh खुलता है और पीरियड खत्म होने के बाद bacchedani ka muh 7 से 8 दिनों तक खुला रहता है। यानी कि पीरियड खत्म होने के बाद अगर आप रिलेशन बनाती हैं तो आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। लेकिन प्रेगनेंसी हमेशा ओव्यूलेशन पे ही डिपेंड करती है, क्योंकि ओव्यूलेशन से ही आपकी प्रेगनेंसी कंफर्म होती है और ओव्यूलेशन का पीरियड ही प्रेगनेंसी कंफर्म करने के लिए इम्पॉर्टेंट होता है। इसलिए आपको अपने पीरियड साइकिल से पहले आपको अपना ओव्यूलेशन पीरियड जानना ज़रूरी है, ताकि आपको पता हो सके कि आप महीने के किन दिनों में रिलेशन बनाने से आप पक्का प्रेग्नेंट हो जाएंगी। अब हम यह जानते हैं कि ओव्यूलेशन पीरियड और ओव्यूलेशन प्रोसेस क्या होता है। जब महिलाओं का ओव्यूलेशन पीरियड चल रहा होता है, जो कि 28 दिनों के नॉर्मल मंथली साइकिल में से 12 से 16 दिनों के बीच के समय में शुरू होता है, ये 3 से 4 दिन सबसे ज़्यादा फर्टाइल डेज माने जाते हैं। इस समय अगर आप रिलेशन बनाती हैं तो कंसीव करने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। जब एक महिला ओव्यूलेट कर रही होती है तो उसकी ओवरी से एक अंडा बड़ा होकर निकलता है। ओवरी से निकलने वाला अंडा फैलोपियन ट्यूब में 24 से 36 घंटे तक जीवित रह सकता है, जबकि पुरुष के स्पर्म यूट्रस में 5 से 6 दिन तक जीवित रह सकते हैं। और जब पुरुष का स्पर्म फैलोपियन ट्यूब में प्रवेश करता है तो दोनों का मिलन वहां पर होता है। इस प्रक्रिया को हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं। ये 4 से 5 दिन तक चल सकता है, जिससे भ्रूण बनता है और यह भ्रूण फैलोपियन ट्यूब से आकर यूट्रस की दीवार से चिपक जाता है। इसके बाद वह यूट्रस में खुद को इम्प्लांट करता है और आप कंसीव कर लेती हैं, यानी प्रेग्नेंट हो जाती हैं। अब हम आपको बताते हैं कि पीरियड के बाद कितने दिनों तक bacchedani ka muh खुला रहता है।
अगर आप पीरियड आने के 12 से 18 दिन के बीच रिलेशन बनाती हैं तो आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस पूरे पूरे होते हैं, क्योंकि इसी समय महिलाओं की bacchedani में एग विकसित होता है, जिससे अगर आप इस समय रिलेशन बनाती हैं तो आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस 100% होते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि अब आपको पता चल गया होगा कि आपके bacchedani ka muh कब खुला रहता है और आपको कंसीव करने के लिए रिलेशन किस समय बनाना चाहिए। उम्मीद है कि आप इन तरीकों को अपनाकर जल्दी से जल्दी कंसीव कर लेंगी। I hope video आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक करें, फ्रेंड के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.